मित्रों, आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल vaibhava1। हर दिन अपलोड होने वाले मेरे चमत्कारी टोटकों के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और टाइमली अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन को भी दबाएं, जिससे नए वीडियोस की जानकारी आपको समय से प्राप्त हो सके। धन्यवाद।
नमस्कार, मैं हूं वैभव नाथ शर्मा और आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल vaibhava1। दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेके आया हूं कपूर और धूप के 23 बहुत ही अचूक, बहुत ही चमत्कारी, बहुत ही कल्याणकारी, प्रभावशाली टोटके। और इन टोटकों के बारे में मैं लोगों से बार-बार कहता हूं कि जीवन में कभी भी गंभीर समस्या में घिर जाएं, कभी भी जीवन में कभी भी कोई ऐसा समय आ जाए, ऐसा संकट आ जाए जब आपको जीवन अपना अंधकारमय दिखने लगे, जीवन में आगे बढ़ने के रास्ते ना दिखें, तो इनमें से आप चाहें तो 23 के 23 उपाय कर लीजिए, आप चाहें तो 5, 7, 11, 21 जितने उपाय आपसे संभव हो जाएं आप कर लें। कम से कम 11 उपाय करने चाहिए तो आपको फायदा अवश्य मिलेगा। और साथ ही साथ ये बात ज़रूर ऐड करना चाहूँगा, जोड़ना चाहूँगा कि <clears throat> अब जल्दी ही कुछ दिनों में जो है, हफ्ते 10 दिन में अंग्रेजी नया साल शुरू हो जाएगा। तो कोई भी व्यक्ति ये नहीं चाहता कि उसका नया साल जो है उम्मीदों का साल होता है, नई संभावनाओं का, पॉसिबिलिटीज़ का साल होता है, कोई नहीं चाहता कि उसमें वो असफल हो। तो नए साल की शुरुआत में अगर आप इन उपायों में से 5, 7, 11 कुछ उपाय जितने आपसे हो सके अगर आप वो कर लेंगे तो आपका आने वाला साल जो है वो समस्याओं से बहुत ही सुरक्षित रहेगा। समस्या आपके काम में नहीं आएगी, जीवन में नहीं आएगी, दुर्भाग्य से आप सुरक्षित रहेंगे, बचे रहेंगे। तो आइए जानते हैं क्या है ये उपाय। <clears throat> कपूर की धूप। कपूर अति सुगंधित पदार्थ होता है तथा इसके दहन से वातावरण सुगंधित हो जाता है। कपूर जलाने से देवदोष और पितृदोष का भी शमन होता है। प्रतिदिन सुबह और शाम घर में संध्या वंदन करते समय कपूर अवश्य जलाना चाहिए। हिंदू धर्म में संध्या वंदन, आरती या प्रार्थना के बाद कपूर जला करके देवी देवता की आरती करने की परंपरा शुरू से रही है, तो यह आपको जरूर अपने घर में करना चाहिए। घर के वास्तु दोष को मिटाने के लिए भी कपूर का बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान होता है। यदि सीढ़ियां, टॉयलेट या घर का कोई भी द्वार, मेन प्रवेश द्वार हो, कोई भी द्वार जो है वो गलत बन गया हो, तो सभी जगहों पे एक या दो टिकिया जो है कपूर की बट्टी आपको रख देनी चाहिए। वहां रखा कपूर चमत्कारी रूप से वास्तु दोष को दूर कर देता है। रात में सोने से पहले पीतल के बर्तन में देसी घी में भिगाया हुआ कपूर अपने शयन कक्ष में, अपने बेडरूम में जलाना चाहिए। इससे तनाव मुक्ति होती है और गहरी नींद आती है। पुण्य की प्राप्ति के लिए कपूर जलाने की परंपरा प्राचीन समय से हमारे संस्कारों में चली आ रही है। शास्त्रों के अनुसार देवी देवताओं के समक्ष कपूर जलाने से अक्षय पुण्य की प्राप्ति होती है। अतः प्रतिदिन सुबह और शाम के समय में, संध्या वंदन के समय में कपूर घर में जरूर जलाना चाहिए। <clears throat> पितृदोष और काल सर्प दोष से मुक्ति के लिए कपूर जलाने से देवदोष, पितृदोष का शमन होता है। अक्सर लोग शिकायत करते हैं कि हमें शायद पितृदोष है या काल सर्प दोष हमारी कुंडली में बन रहा है। दरअसल ये राहु और केतु के प्रभाव मात्र होते हैं। इसको दूर करने के लिए घर के वास्तु दोषों को अगर आप ठीक कर लें तो काफ़ी हद तक उसमें आपको लाभ मिलता है। यदि आप ऐसा नहीं कर पा रहे हैं, यानी घर के वास्तु दोषों में बड़ा अगर कोई दोष है, आप उसको तोड़ फोड़ करके ठीक नहीं कर पा रहे हैं, तो ऐसे में प्रतिदिन सुबह और शाम और रात के समय में तीन बार घी में भिगोया हुआ कपूर घर में जलाना चाहिए, सुबह, दोपहर और रात के समय में। <clears throat> घर के शौचालय और बाथरूम में कपूर की दो दो टिकिया रख दें। बस इतना उपाय ही आपके कुंडली में किसी भी प्रकार का दोष होगा, राहु केतु का देव दोष होगा, पितृदोष होगा, उसको काल सर्प होगा, उसको दूर करने में काफी प्रभावशाली होगा। आकस्मिक घटना या दुर्घटना से बचाव के लिए, आकस्मिक घटना दुर्घटना का कारण राहु केतु और शनि होते हैं। इसके अलावा हमारी तंद्रा और क्रोध भी दुर्घटना का कारण बनते हैं। इसके लिए रात्रि में हनुमान चालीसा का पाठ करने के बाद हनुमान जी के सामने कपूर जरूर जलाना चाहिए। हालांकि प्रतिदिन सुबह और शाम जिस घर में कपूर जलाया जाता रहता है उस घर में किसी भी प्रकार की आकस्मिक घटना दुर्घटना नहीं होती है। रात में सोने से पूर्व कपूर जला करके सोने से बहुत अच्छा लाभ मिलता है। सकारात्मक ऊर्जा और शांति के लिए, घर में यदि सकारात्मक ऊर्जा और शांति का निर्माण करना चाहते हैं तो प्रतिदिन सुबह और शाम कपूर को घी में भिगो करके जलाएं और संपूर्ण घर में उसकी खुशबू आपको फैलाना चाहिए। ऐसा करने से घर की नकारात्मक ऊर्जा जो है, नेगेटिविटी जो है, वो नष्ट हो जाती है, बुरे सपने नहीं आएंगे और घर में अमन शांति बनी रहेगी। इसकी सुगंध से जीवाणु, विषाणु आदि बीमारी फैलाने वाले जो जीव होते हैं वो नष्ट हो जाते हैं, जिससे वातावरण शुद्ध रहता है और बीमारी होने का भय बिल्कुल नहीं रहता। <clears throat> अचानक धन प्राप्ति के लिए गुलाब के फूल में कपूर का टुकड़ा रखें। शाम के समय में फूल में एक बार कपूर रख करके आपको जला देना चाहिए और फूल को देवी माता के चरणों में समर्पित करना चाहिए। इससे आपको अचानक धन प्राप्ति के योग बनते हैं। यह कार्य आप कभी भी शुरू करते हैं, कर सकते हैं, इसमें कोई दिन का महत्व नहीं है। किसी भी दिन से शुरू करके लगातार तिरालीस दिन तक करेंगे तो आपको बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। ये कार्य नवरात्रि के दिन करें तो और ज़्यादा इसका प्रभाव हो जाता है। अगर आप इसको नवरात्रि के दिन से शुरू करके करते हैं तो ये उपाय जो है, ये टोटका बहुत असरदार हो जाता है। फिर वास्तु दोष को मिटाने के लिए यदि घर के किसी स्थान पर वास्तु दोष निर्मित हो रहा हो तो वहां कपूर की दो टिकिया रख देनी चाहिए। जब वह टिकिया गल करके समाप्त हो जाए तो दूसरी दो टिकिया आप वहां फिर से रख दें। इस तरह आप टिकिया वहां बदलते रहें। वास्तु दोष का जो भी नकारात्मक प्रभाव आपके परिवार पर, आपके जीवन पर होगा, वो फिर आ, हमेशा न्यूट्रल हो जाएगा, वो फिर असरदार नहीं रह जाएगा।
भाग्य चमकाने के लिए पानी में कपूर के तेल की कुछ बूंदें डाल करके आपको स्नान करना चाहिए। यह आपको तरोताज़ा भी रखेगा और आपके भाग्य को भी चमकाएगा। यदि इसमें कुछ बूंदें चमेली की तेल की मिला ली जाए तो इससे राहु केतु शनि का दोष भी फिर आपको परेशान नहीं करेगा। लेकिन चमेली का तेल डाल करके आप सिर्फ शनिवार को स्नान कर सकते हैं। पति पत्नी के बीच तनाव को दूर करने का टोटका। रात को सोते समय पत्नी अपने पति के तकिए के नीचे सिंदूर जो है वो एक पुड़िया में रखे और पति जो है अपनी पत्नी के तकिए के नीचे कपूर की दो टिकिया रख दे। प्रातः होते ही सिंदूर की पुड़िया घर से बाहर उचित स्थान पर फेंक दी जाए और कपूर को निकाल करके शयन कक्ष में या घर से बाहर निकाल करके कहीं जला दिया जाए। तो इस उपाय को करने से आपके बीच में जो भी मनमुटाव की स्थिति है वह समाप्त हो जाती है। तो आपको बहुत अच्छा फिर आपस का प्रेम बढ़ने लगता है। जो बहुत सारे लोग शिकायत करते हैं कि हम पति पत्नी में अब पहले जैसा प्यार नहीं रहा, तो वो सारी समस्याएं फिर दूर हो जाती हैं। यदि आप ये उपाय नहीं कर पाते हैं तो प्रतिदिन शयन कक्ष में दो कपूर जलाएं और कपूर की दो टिकिया शयन कक्ष के किसी कोने में रख करके छोड़ दें। जब वह टिकिया गल करके समाप्त हो जाए तो वहां पर आपको दूसरी रख देना चाहिए। ये दूसरा उपाय है कपूर का, जिससे पति पत्नी के बीच प्रेम बढ़ता है। धनवान बनने के लिए रात्रिकाल के समय रसोई समेटने के बाद चांदी की कटोरी में लौंग तथा कपूर जला दिया करें। यह कार्य नित्य प्रतिदिन करेंगे तो धन धान्य से आपका घर सदा भरा रहेगा, धन की कमी आपको कभी नहीं देखने को पड़ेगी। विवाह के लिए, विवाह में अगर बाधा आ रही है और आप चाहते हैं कि आप कोई उपाय करें जिससे आपकी विवाह की बाधा तुरंत दूर हो जाए, तो ये उपाय आपको जरूर करना चाहिए। करना यह है कि 36 लौंग और 6 कपूर के टुकड़े लें, इसमें हल्दी और चावल मिला करके इससे माँ दुर्गा के नाम से आहुति देना चाहिए। ओम दुम दुर्गाय नमः बोल करके आपको आहुतियां इससे देनी चाहिए। मनचाही भूमि या भवन पाने के लिए ये उपाय आपको नवरात्रि के दिन करना है। सबसे पहले उस स्थान की थोड़ी सी मिट्टी आप लेकर के आएँ, एक कांच की शीशी में उसको डाल लें जिस जगह को आप प्राप्त करना चाहते हैं, जो विशेष जमीन का टुकड़ा है, जो भूमि आप लेना चाहते हैं, उसमें गंगा जल और कपूर डाल करके उसे पूजा में जौ की ढेरी पर उस शीशी को आप स्थापित कर दें। नवरात्र भर उस शीशी के आगे नवार्ण मंत्र ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चै इस मंत्र का 5 माला रोज आप जाप करें और जौ में रोज गंगा जल डालते रहें। नवमी के दिन थोड़े से अंकुरित जौ निकाल लें और ले जा करके मनचाही जगह पर आपको डाल देना चाहिए। कांच की शीशी को छोड़ करके अन्य शेष सामग्री को आप नदी में प्रवाहित कर दें। देवी की कृपा हुई तो आपको वो मनचाही प्रॉपर्टी, मनचाही जगह अवश्य प्राप्त होगी। गुग्गुल की धूप। गुग्गुल का उपयोग सुगंध, इत्र और औषधि में भी किया जाता है। इसकी महक मीठी होती है और आग में डालने पर वह स्थान सुगंध से भर जाता है। गुग्गुल की सुगंध से जहां आपके मस्तिष्क का दर्द और उससे संबंधित रोगों का नाश होता है, वहीं इससे दिल के दर्द में भी काफी लाभदायक माना गया है।
घर में साफ सफाई रखते हुए पीपल के पत्ते से सात दिन तक घर में गौमूत्र की छींटें मारनी चाहिए और उसके पश्चात शुद्ध गूगल की धूप जला देना चाहिए। इससे घर में किसी ने अगर कुछ कर रखा होगा, तंत्र मंत्र किया होगा, कोई जादू टोना होगा तो वो दूर हो जाएगा और सभी प्रकार के दोषों से आपका घर मुक्त हो जाएगा, दिमाग शांत रहेगा। हफ्ते में एक बार किसी भी दिन घर में कंडे पर कंडे को जला करके गूगल की धुनी देने से गृह कलह में बहुत चमत्कारी रूप से शांति मिलती है। गृह क्लेश जो होता है, लड़ाई झगड़ा, वाद विवाद, वो जो है समाप्त हो जाता है। लोबान की धूप, लोबान को सुलगते हुए कंडे या अंगारे पर रख करके जलाया जाता है। लोबान का इस्तेमाल अक्सर दरगाह जैसी जगह पर किया जाता है। लोबान को जलाने के नियम होते हैं। इसको जलाने पर से पारलौकिक शक्तियां जो हैं वो आकर्षित होती हैं। अतः लोबान को घर में जलाने से पहले किसी विशेष समझदार व्यक्ति से पूछ करके आपको जलाना चाहिए। गुरुवार के दिन किसी समाधि विशेष पर लोबान जलाने से पारलौकिक मदद मिलने में बहुत आसानी हो जाती है। गुड़ और घी की धूप, इसे अग्निहोत्र सुगंध भी कहते हैं। गुरुवार और रविवार को गुड़ और घी मिला करके उसे कंडे पर जलाएं, चाहे तो इसमें पके चावल भी मिला सकते हैं। इससे जो सुगंध वातावरण में निर्मित होगी वह आपके मन और मस्तिष्क के तनाव को शांत कर देगी। जहां शांति होगी वहां गृहक्लेश नहीं होगा और गृहक्लेश नहीं होगा तो लक्ष्मी वहां निवास करेंगी। गुड़ घी की धूप विशेष दिनों में देने से देवदोष और पितृदोष का शमन होता है। घर में किसी भी प्रकार का संकट नहीं आता, लेकिन ये धूप देवी देवताओं को के निमित्त ही देना चाहिए। नकारात्मक शक्तियों को भगाने के लिए पीली सरसों, गूगल, लोबान, गाय के घी को मिला करके इसकी धूप बना लें और सूर्यास्त के बाद दिन अस्त होने से पहले गाय के गोबर के कंडे पर यानी उपले को जला करके ये सभी मिश्रित सामग्री आप उस पर डाल दें और उसका धुआं पूरे घर में आपको फैलाना चाहिए। ऐसा 21 दिन लगातार करेंगे तो घर में सभी प्रकार की नकारात्मक शक्तियां जो हैं वो नष्ट हो जाएंगी और घर की ऊर्जा जो है वो शुभ हो जाएगी। किसी का तंत्र मंत्र किया कराया अगर आपके ऊपर है, कोई नज़र दोष है, जादू टोना है, तो उसको समाप्त करने के लिए क्या कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि आपके घर पर किसी ने कुछ तंत्र मंत्र कर रखा है तो जावित्री, गायत्री और केसर ला करके उसे कूट करके मिला लें। इसके बाद उसमें उचित मात्रा में गुग्गुल मिला लें। अब इस मिश्रण की धूप प्रतिदिन शाम को आप अपने घर में दिया करें। ऐसा 21 दिन तक करेंगे तो तांत्रिक अभिकर्म किसी भी तरीके का होगा वह कट जाएगा। कर्ज उतारने के लिए यदि आपके ऊपर किसी तरीके का कर्ज है या कोई संकट आ खड़ा हुआ है अचानक से, तो आटे के पांच दिए बना करके एक एक दिए को बढ़ के अलग अलग पत्तों पर रखें। अब उन्हें हनुमान मंदिर में ले जा करके हनुमान जी की प्रतिमा के समक्ष दीपक जला दें। वहीं बैठ करके हनुमान जी से अपने संकट और कर्ज की मुक्ति के लिए प्रार्थना करें।
सात पाठ हनुमान चालीसा, सात पाठ बजरंग बाण और सात पाठ हनुमानाष्टक का करने के बाद आठ पाठ ऋणमोचक मंगल स्त्रोत का करना चाहिए। ये काम लगातार पांच मंगलवार तक करेंगे। इस दौरान जब आप मंदिर जा रहे हो मंगलवार को ये साधना करने और साधना करके जब आप घर वापस आ रहे हो तो आपको ध्यान रखना चाहिए, जाते समय और आते समय आप मौन रहेंगे, किसी से बात नहीं करेंगे, परिवार का कोई व्यक्ति भी साथ में होगा तो बातचीत करते हुए नहीं जाएंगे, चुपचाप मौन रह के ये उपाय करना होता है। आ, दूसरा उपाय यह है दीपक प्रज्वलित करने का। आपने अक्सर देखा होगा कि महिलाएं पीपल या बड़ के पत्ते पर आटे का दीपक बना करके उसे जला करके रखती हैं और उसे किसी बहती हुई नदी में बहा देती हैं, विसर्जित कर देती हैं। छठ पूजा के दिन अक्सर ये कार्य किया जाता है। ये उपाय घर में सुख, शांति और समृद्धि को बढ़ाता है। तो अगर आप दीपक प्रवाहित करके किसी तीर्थ स्थान में छोड़ते हैं तो ये बहुत ही शुभ माना जाता है। धन की समृद्धि के लिए प्रत्येक शनिवार की शाम को पीपल की पूजा करके धूप और दीप जलाएं। इस उपाय से जीवन में धन और समृद्धि के मार्ग खुलते हैं और शनि दोष समाप्त होता है। पीपल में दीपक जलाने के लिए तिल के तेल, सरसों के तेल या चमेली का तेल आप प्रयोग कर सकते हैं। अग्निहोत्र कर्म करना चाहिए। अग्निहोत्र करने से बहुत बरकत होती है। अग्निहोत्र का मतलब जब भी भोजन खाएं उससे पहले उसे अग्नि को समर्पित करें। अग्नि के द्वारा पकाए गए अन्न पर सबसे पहला अधिकार अग्नि देवता का होता है, तो उनके नाम से कुछ आहुतियां पकाए हुए भोजन की जरूर देनी चाहिए। वास्तु शुद्धि के लिए घर में सप्ताह में एक या दो बार नीम के पत्ते की धुनी जलाएं। इससे जहां एक ओर सभी तरीके के जीवाणु नष्ट होंगे, वहीं वास्तु दोष भी इससे समाप्त होता है। देवी के समक्ष धूप जलाना। मुकदमे या कर्ज की समस्या हो तो नौ दिनों तक देवी के समक्ष गुग्गुल की सुगंध आपको अपने घर में करनी चाहिए। सामान्य रूप से गुप्त नवरात्रि में देवी की कृपा के लिए नौ दिन देवी के सामने अखंड दीपक जलाएं या दुर्गा सप्तशती या देवी के मंत्रों का जाप करें तो आपको लाभ अवश्य होता है। लक्ष्मी का आकर्षण और लक्ष्मी बंधन के लिए लक्ष्मी को अपने घर बुला करके उनको स्थिर करने के लिए, लक्ष्मी ना जाए उनको बांध करके रखने के लिए क्या करें? यदि ऐसा लगता है कि किसी ने लक्ष्मी बांध रखी है तो माता कालिका को प्रतिदिन दो लकड़ी वाली, यानी बांस वाली नहीं, दो लकड़ी वाली जो है अगरबत्तियां आपको लगानी चाहिए। ध्यान रखना चाहिए, अलग अलग तरीके की अगरबत्तियां आती हैं, धूप बत्तियां आती हैं, तो उसमें जो है आपको देखना होगा कि जो बांस वाली धूपबत्ती ना हो वो आप मत लीजिए अगरबत्ती, जो लकड़ी वाली हो वो आप ले सकते हैं। ये आपको लगाना चाहिए माँ काली के समक्ष और समक्ष और धूप बत्ती आप जलाएं। प्रत्येक शुक्रवार को काली के मंदिर में जाकर के पूजा करें और माता से प्रार्थना करें कि हर तरीके के बंधन को वो काटें। तो अगर लक्ष्मी के आने को किसी ने आपके घर में बांध रखा है कि लक्ष्मी आपके यहाँ ना आए तो ये बंधन कटेगा, और इस उपाय को करने से लक्ष्मी आएंगी तो फिर आपके लिए वो रह जाएंगी, स्थिर लक्ष्मी होंगी, वो आपके प्रेम में वश में बंध करके रह जाएंगी, फिर वो कहीं नहीं जाएंगी।
तो दोस्तों, आशा करता हूं कि ये बहुत ही सरल, बहुत ही प्रभावशाली उपाय और टोटके आप करके अपने जीवन में लाभ अवश्य लेंगे। आप सभी से बार बार आग्रह है कि जब भी आप मेरे वीडियोस देखते हैं तो इनको लाइक और शेयर ज़रूर करें, और आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करिए। इसी शुभकामना के साथ कि आपका दिन शुभ हो, मुझे आज्ञा दीजिए और देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। नमो नारायण।
हर दिन अपलोड होने वाले मेरे चमत्कारी टोटकों के टाइमली अपडेट्स के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन भी दबाएं, जिससे कोई भी वीडियो या आवश्यक जानकारी आपसे मिस ना हो पाए। धन्यवाद। मित्रों, यदि आप अपनी किसी भी व्यक्तिगत समस्या के लिए मुझसे परामर्श और समाधान चाहते हैं, यानी आप अपनी किसी भी पर्सनल प्रॉब्लम के लिए मुझसे कंसल्टेशन और रेमेडीज चाहते हैं, तो उसके दो तरीके हैं। टेलीफोनिक कंसल्टेशन, फोन पे बात करना, और दूसरा फेस टू फेस यानी पर्सनल मीटिंग के करना। आप हमें फ़ोन के माध्यम से, ईमेल और WatsApp के माध्यम से अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। हमारा नंबर है triple nine zero seven two four one three one. आपको दो नंबर दे रहा हूं, इन दोनों नंबर पे WatsApp अवेलेबल है, आप WatsApp करें। Nine eight one eight three double zero one four six ये हमारे ऑफिस का दूसरा नंबर है। अगर आप हमें ईमेल करना चाहते हैं तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारी ईमेल आईडी नोट कर लीजिए, S H A R M A dot Vaibhava V A I B H A V A at the rate Gmail dot com पर। इस पर आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। मित्रों, आजकल फ़ोन कॉल्स बहुत ज़्यादा हैं और मुझे भी मालूम है आप लोग कॉल करते हैं, फ़ोन रिसीव नहीं होता तो आप भी निराश होते हैं। ऐसे में ईमेल और WatsApp करना सबसे बेहतर तरीका है। धन्यवाद।